वायदा नहीं, हमने 20-25 सालों में जो समाज के अलग अलग तबकों के बीच में हमने जो काम किया है, उसके आधार पर हमारी दावेदारी है। हम किसी जाति विशेष के नाम पर या किसी खास वर्ग या किसी संप्रदाय के नाम पर अपनी दावेदारी नहीं पेश कर रहे हैं, बल्कि जो योग्यताएं होनी चाहिए एक जनप्रतिनिधि में, उस योग्यता के आधार पर हमने अपने दावेदारी पेश की है।
नमस्कार, मैं हूं देवांशु, आप देख रहे हैं News4Nation. Patna में मेयर के चुनाव होने हैं। वैसे तो दावेदार कई हैं, लेकिन इस वक्त एक ऐसे दावेदार हैं जो सही मायने में दावा कर रहे हैं कि वो मेयर का चुनाव लड़ेंगे ही नहीं, जीतेंगे भी। हमारे साथ इस वक्त बात करने के लिए Rajesh Kumar Dablu जी हैं, मेयर का चुनाव लड़ने वाले हैं आप।
इस पर जो patna में नए तरीके से जो चुनाव का ऐलान हुआ है, जिसमें आम जनता के मतों से मेयर का चुनाव होगा, तो ये एक ऐसा मौका है जिसमें हम लोगों को निश्चित तौर पर आगे आना चाहिए।
हम्म। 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 हम्म।
और हमारे मित्र मंडली और मेरे शुभचिंतकों के आग्रह पर मैं ये चुनाव लड़ रहा हूँ। अभी मौजूदा दौर में जो जनप्रतिनिधियों का जो चरित्र है वो सबके सामने है। जिन लोगों को राजनीति में सक्रिय तौर पर भागीदार होना चाहिए वो लोग कटे हुए हैं, जिसके चलते मौजूदा जो दौर है वो अफसोसजनक है।
हम्म।
और इसी को देखते हुए हमने तय किया है कि इस बार patna में मेयर का चुनाव मैं लड़ूंगा।
आप साफ सुथरी राजनीति की बात कर रहे हैं।
बिल्कुल।
हाँ।
बिल
आ, दावेदार कई हैं, सबके अपने अपने दावे हैं। आप कौन सा वादा करने जा रहे हैं इस बार?
वायदा नहीं, हमने 20-25 सालों में जो समाज के अलग अलग तबकों के बीच में हमने जो काम किया है, उसके आधार पर हमारी दावेदारी है।
हम्म। हम्म।
हम किसी जाति विशेष के नाम पर या किसी खास वर्ग या किसी संप्रदाय के नाम पर अपनी दावेदारी नहीं पेश कर रहे हैं, बल्कि जो योग्यताएं होनी चाहिए एक जनप्रतिनिधि में, उस योग्यता के आधार पर हमने अपने दावेदारी पेश की है।
हम्म। patna बहुत कुछ बदल बदला है और बहुत कुछ आप शायद ख्वाहिश भी रखते होंगे कि आप बदलने की। क्या तमन्ना है, अगर मेयर बन गए तो क्या करेंगे?
हम सारे लोग जो हैं, पटनावासी जो हैं, patna के बारे में सबके अंदर एक चीज़ जो है वो कॉमन है कि patna का शकल बदले, स्टेट कैपिटल है और देश के लोकप्रिय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी का भी सपना है स्मार्ट सिटी का और स्वच्छ भारत का, तो निश्चित तौर पर patna का भी स्वरूप जो है बदलने की कोशिश होनी चाहिए। अभी मौजूदा दौर में patna नगर निगम जो है उन उत्तरदायित्वों के प्रति सजग नहीं है, अपेक्षाओं पर खरा नहीं है।
देश के अन्य शहरों का जो है विकास जिस तरीके से हुआ है, स्वरूप बदला है, patna का उस तरीके से बदलाव नहीं हुआ है। और हम लोगों के अंदर विजन है, patna को बदलने का मादा है। शहर में patna नगर निगम सड़कों पर झाड़ू मार के या नालियों में फट्टी डाल के उड़ाही करने को ही अपनी जवाबदेही मानता है, लेकिन हम लोगों का ये मानना है कि शहर के स्वरूप को बदलने के लिए ये पर्याप्त नहीं है। बहुत सारी चीज़ें हैं, बहुत सारी कमियां हैं जिनको दूर किया जाना चाहिए और नए चीज़ों को भी लाने का प्रयास होना चाहिए। आप सिंपली देख लीजिए कि patna में झाड़ू अगर दिया जा रहा है, लेकिन सड़कों पर लोग पेशाब करने के लिए मजबूर है, आबादी के अनुपात में यूरिनल नहीं है, पब्लिक टॉयलेट नहीं है। और जब तक ये दूर नहीं किया जाएगा, इसको बनाया नहीं जाएगा, तो सड़कों पर जो चीज़ शर्मनाक जो चीज़ देखने में लगता है वो ख़त्म नहीं होगा और सफाई पर्याप्त नहीं होगा। दूसरे तरफ से आप महिला सुरक्षा देख लीजिए और अपराध नियंत्रण में भी जो patna नगर निगम की भूमिका हो सकती है। स्ट्रीट लाइट नहीं है पर्याप्त मात्रा में, स्ट्रीट लाइट के साथ साथ सीसीटीवी कैमरा नहीं है, तो बहुत सारा चीज़ जो है। इसके अलावा जल जमाव जो है लंबे समय से एक बड़ा मुद्दा है patna में। जब जल जमाव होता है उसके बाद सक्रियता होती है, इसलिए कि सरकारी पैसे का लूट किया जाना होता है। अगर उसके लिए पहले से तैयारी किया जाए तो जो आम लोगों का जो क्षति होता है, करोड़ों रुपए का जो संपत्ति बर्बाद होता है जल जमाव के चलते, वो दूर किया जा सकता है। आप जिस जगह पर खड़े हैं ये मौर्य लोक है, patna नगर निगम का मुख्यालय है। यहाँ आम नागरिक सुविधाएं नहीं है। नगर निगम का दावा होता है कि होल्डिंग टैक्स हम लेते हैं शहर के नागरिकों को आम नागरिक सुविधा उपलब्ध कराने के लिए, उनके मुख्यालय में उन सुविधाओं का अभाव है। दूसरी तरफ से शहर में आज भी शुद्ध पेयजल की व्यवस्था नहीं है, यूरिनल नहीं है, स्ट्रीट लाइट पर्याप्त नहीं है।
आप ठीक कर देंगे इन सब चीज़ों को?
हम निश्चित तौर पर करेंगे और मेरा ये मानना है कि ये सिर्फ नगर निगम से या सरकार के भरोसे नहीं होना है, इसमें आम नागरिकों की भी भूमिका होगी। अगर आप अच्छा करेंगे तो निश्चित तौर पर शहर का आम नागरिक जो है वो भी आपके इस अभियान में सहभागी होगा, वो भी योगदान देगा।
चलिए, ये थे Rajesh Kumar Dablu जी, जो कि वादे कर रहे हैं कि patna की सूरत जो है वो बदल देंगे, मेयर का चुनाव लड़ रहे हैं। फिलहाल अभी तक के लिए इतना ही, आप देखते रहिए News4Nation.